सोशल मीडिया पर लाठी वाली दादी काफी वाइरल हो रही है आम लोग ही नहीं सेलिब्रिटी तक इस दादी के फैन हो गए हैं अभिनेता रितेश देश मुख से लेकर दादी चंदरो तोमर और एक्टर सोनू सूथ ने इस दादी की वीडियो को अपने ट्वीटर एकाउंट पर शेयर किया है हर कोई इस लाठी वाली दादी के बारे में जानना चाहता है सोनू सूथ ने ट्वीट किया कि मैं इन दादी से मिलकर छोटा सा ट्रेनिंग स्कूल खोलना चाहता हूं उन्होंने लिखा उस स्कूल में है दादी महिलाओं को सल्फ डिफेंस की ट्रेनिंग की टिप्स देंगी बताया जा रहा है कि यह दादी महराश्टर के पुने की हैं किसी ने सोनु सूत के ट्वीट पर जवाब देकर महिला का पता और मुबाइल नंबर शेयर किया है वाइरल वीडियो में दिख रहा है कि एक बुज़ूर्ग महिला सड़क पर लाठी से ऐसे हैरत अंगेज करतब दिखा रही है कि कोई भी अपने दातों तले अंगुली दबा ले दरसल बुज़ूर्ग दादी अपनी लाठी के करतब दिखा कर अपने खाने के लिए पैसे जुटा रही है दादी ने भीक मांगने से अच्छा अपना हुनर दिखा कर पेट भरना ज़्यादा सही समझा आते जाते रहागे दादी की करतब को देखकर उनके जोले में कुछ न कुछ डाल रहे हैं लोग दादी की तारीफ भी काफी कर रहे हैं किसी ने तो लिखा है कि दादी ने तो आज दिन बना दिया तो किसी ने लिखा कि दादी को सलाम, दादी के करतब को सलाम इस वीडियो को देखकर सभी को ये सीख जरूर लेनी चाहिए कि उम्र चाहे कोई भी वो भीक मांगने से अच्छा अपने हुनर से पैसे कमाना है अपना पेट भरना है